हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल थिंक अबाउट प्लांट अगेन मैंने शॉपिंग की है प्लांट की मैंने कोई नर्सरी विजिट नहीं किया है बट जो भी प्लांट मैंने परचिस की हैं वो अपने भाई से मंगाए हैं तो मैं खुद नर्सरी नहीं जा सकी तो भी प्लांट मजे चाहिए थे वो मैंने अपने भाई से बोल दिये थे और वो प्लांट ले आया प्लांट हेल्दी हैं काफी अच्छी कंडिशन में भी हैं तो इस वीडियो में आपके साथ मैं अपनी शौपिंग शेयर करूंगी और प्लांट के नेम और उनके प्राइस भी बताऊंगी तो चलिए फ्रेंड सुरू करते हैं तो फर्स्ट प्लांट है मेरा ये रेन लीली का प्लांट वाइट रेन लीली मेरे पास पहले से ही है वो मैंने अपने फ्रेंड से स्वाप किया था आपके साथ शेयर भी किया था उससे ये पिंक है इसमें पिंक कलर के फ्लार आते हैं ये देखिए स्पेंट भी हो चुके है इसमें जब यह प्लांट लेकर आया था मेरा भाई तो इसमें फ्लारिंग हो रखी थी तो प्लांट काफी हल्दी है और यह प्लांट मुझे 50 रुपीस का मिला है और इस तरह के पॉली बैग में लगा हुआ है इसमें दो प्लांट है और मुझे यह प्लांट थोड़ा सा है मेरा यह गार्लिक वाइन काफ़ीome संदर से फिलावेर आते हैं इस में बंच आते हैं है और में काफ़ी काफ़ी हम अर। पिंख कलर के इसमें फिलावर अस यह बहुती ब्लावर आते हैं स्क्रीम पर दिखा दूँगी किस तरह के फिलारिस में आते इसमें एक साथ दो प्लांट है और इस तरह के पॉली बैग में लगे हुए हैं ये देखिए दो प्लांट है इसमें और ये प्लांट मुझे 40 रुपीज के मिला है काफी रीजनेबल प्राइज है तो ये बाय मुझे अच्छी लगी इसको मैं एक बड़े से गमले में लगाऊंगी ताकि अच्छे से ग्रो कर सके और नेक्स्ट परचेजिंग मेरी है ये ब्यूटिफूल सा वेरिगेटेड बन्यन प्लांट लोग इसे रबर प्लांट भी कहते हैं ये प्लांट मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया इसका पीस का मिला है जो की काफी रिजनेबर लगा मुझे और ज्यादा बड़ा प्लांट नहीं है बर ठीक ही है और ये मुझे इस तरह के पॉली थीन में मिला है तो इसे में जल्द ही रिपॉर्ट कर दूंगी ताकि अच्छे से ग्रो करें इस प्लांट को अगर शैमी शेड में अगर आप रखेंगे तो ये काफी अच्छे से ग्रो करेंगा गार्लिक वाइन और रिंडिली आउट्डोर प्लांट से तो उन्हें डिरेक संडलाइट में रख सकते हैं तो फ्रेंड्स ये थी मेरी प्लांट की शॉपिंग आप लोग को कैसी लगी जरूर कमेंट कीजेगा और मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा थैंक यू फॉर वाचिंग माइ वीडियो एपी गार्डनिंग एन टेक केर फ्रेंड्स